भारत मध्ये स्वयंभू ज्योतिर्लिंग यजामहे। हे पार ब्रह्म परमेश्वर शिव शंभु दयामहे।
Mahakal Lok के शुभारंभ अवसर पर एक दिन पूर्व उज्जैन पहुँचे देश के प्रसिद्ध गायक पद्मश्री Kailash Kher के साथ Abhay News ने खास चर्चा की। चर्चा के दौरान उन्होंने mahakal पर गाए गए अपने गीत को लेकर क्या कुछ कहा, आइए देखते हैं इस खास Exclusive interview में।
नमस्कार दोस्तों, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं देश के प्रसिद्ध गायक और पद्मश्री अ, Kailash Kher जी। बिल्कुल ज़्यादा आपसे बातें ना करते हुए हम सीधे हम आपसे उनको उनसे बात कराते हैं कि कैलाश जी, अ, स्वागत है आपका Abhay News में। अ, सबसे पहले तो ये बताएं कि कैसा लग रहा है उज्जैन आकर?
जी बस हम अभी उज्जैन पहुंचे हैं, mahakal की नगरी, और जय श्री mahakal का कल विमोचन होने वाला है। श्री mahakal lok के लोकार्पण के साथ ही प्रधानमंत्री जी जय श्री mahakal हमने जो नया गाना बनाया है, एक mahakal स्तुति गीत, उसका भी विमोचन होगा, जनता को समर्पित होगा। कल ही से सारे स्टोर्स पर और सब जगह, हमारे YouTube पर भी और हमारे Madhya Pradesh संस्कृति विभाग के सारे पेजेस पर भी, उनकी वेबसाइट पर भी, और प्र-, हमारे जो चीफ मिनिस्टर यहाँ के मुख्यमंत्री जी हैं शिवराज सिंह चौहान जी, उनके भी जितने भी वेबसाइटों पे है सब जगह उपलब्ध होगा कल से, वीडियो भी और ऑडियो भी। तो ऐ मेरे प्यारे, अ, शुभचिंतकों और mahakal के अनुयायियों, मैं आप सबसे निवेदन करता हूँ, म्यूज़िक के, संगीत के प्रेमियों, कि आप कल से इस गाने को सुनना, वीडियो को देखना, जहाँ फ्री में दिखे फ्री में देखना, अगर 10-20 रुपया भी खर्च करने पड़े तो म्यूज़िक पर भी, आर्ट पर भी खर्च करना सीखो, अच्छा होता है।
कैलाश जी, गाना आप ही ने लिखा है, इसकी, इसके लिए आप कई बार mahakal भी आए, तो किस तरह से प्रेरणा मिली आपको गाना, आ, क्या आपने किस उसमें लिखा है?
जी, अ, हमने देखिए उज्जैनी नगरी जो अवंतिका हमारी है, ये बहुत पौराणिक नगरी है। ये एक सप्त ऋषि जो हमारे भोलेनाथ के, अ, सबसे पहले देवताओं के साथ उतरे थे भक्ति में, तो उनके द्वारा बसाई हुई पौराणिक नगरी है। अब पौराणिक नगरी की तो बात भी ऐतिहासिक और पौराणिक होती हैं, दिव्य होती हैं। तो mahakal की जितनी भी विशेषताएं हैं, वहाँ कितने देवी देवता, काल भैरव और हम हर सिद्धि पीठ, कालिका माँ, सब विराजे हुए हैं। क्षिप्रा नदी के तट पर ये सब एक बहुत ही दिव्य, अ, धर-, थल, थली है, दिव्य धरती है, दिव्य खंड है। इसका भी जीर्णोद्धार हुआ, इसका भी विस्तार हुआ, इसका भी उद्धार हुआ। और कर भी कौन रहे हैं? शिव के वरद पुत्र आदरणीय प्रधानमंत्री जी, शिव के वरद पुत्र जिनके नाम ही में शिव है, शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री जी। और मंच पर दड़ूकेगा कौन? शिव का पागल अनुयायी आराधक Kailash Kher। तो जी ये बहुत ही अनोखा और अनन्य होने वाला है।
और इसी के लिए आप सबसे यही निवेदन है कि जुड़े रहिए Abhay News के साथ, जुड़े ही रहिए, चिपक के रहिए भैया।
<laughs> Kailash जी, जबकि आपने इस अगर गाने की बात की है तो हम चाहेंगे कि हमारी जनता को थोड़े से आप कुछ बोल इसके बोल कर गा कर बताएं बिल्कुल।
भारत मध्ये स्वयंभू ज्योतिर्लिंग यजामहे, हे पार ब्रह्म परमेश्वर शिव शंभु दयामहे।
कैलाश जी, हम आपसे पूछना चाहेंगे कि क्या इसमें आप समानता मानते हैं कैलाश, शिव और उज्जैन, क्या इसमें आप समानता मानते हैं?
जी देखिए, जब बात उज्जैन की हो तो महाकाल स्वयं उद्घोषित हो जाते हैं, जब महाकाल उद्घोषित होते हैं तो कैलाश स्वयं उद्घोषित हो जाते हैं, तो एक दूसरे के पूरक हैं तीनों। तो और कल जब समागम होगा तो जितने भी Madhya Pradesh के यहाँ पर शिव भक्त आए हुए होंगे, संगीत प्रेमी आए हुए होंगे, आप ये समझ लीजिए जैसे उनके अंदर महाकाल जगे हुए होंगे और ये लोक दिव्य लोक का प्रतिमान बन जाएगा। कल एक तरफ बैठे होंगे जीवन के साधक शिव के वरद पुत्र आदरणीय प्रधानमंत्री जी, एक तरफ बैठे होंगे जिनके नाम ही में शिव है, मुख्यमंत्री आदरणीय श्री शिवराज सिंह चौहान जी, एक तरफ हम आपके बावले, मेरे महाकाल के बावले Kailash Kher. तो नरों में इंद्र है जो, उसका नाम है नरेंद्र, वो बैठे होंगे एक तरफ। एक तरफ भगवान शिव का नाम स्वयं लिए हुए शिवराज सिंह जी बैठे होंगे चौहान जी, एक तरफ हम होंगे। तो ईश्वर का देखिए, जब तीन लोग तीन लोकों के स्वामी का स्मरण करें, मनन करें, तो बात कुछ अलग ही होगी, कुछ दिव्य होगी, कुछ भव्य होगी। जय श्री महाकाल।
कैलाश जी, ये कैलाश जी, ये गाना आपने लिखा है और आपने खुद गाया भी, तो क्या प्रशासन की ओर से आपकी कुछ बातचीत हुई इसमें या फिर आपने अपने ही मन से इसको गाया और लिखा है, क्या आप कहेंगे?
नहीं, जब देखिए, जब इतना बड़ा प्रयोजन होता है तो प्रशासन के ऑफिसर्स के, संतों के, इन सब के हमको ये लेने पड़ते हैं सुझाव, ताकि जानकारी भी रहे और आध्यात्म भी रहे गानों में, तो वो दोनों का सम्मिलन है।
हाँ कैलाश जी, कल चूंकि लोग mahakal lok का लोकार्पण होने वाला आएगा, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसका लोकार्पण करने आ रहे हैं, क्या जनता से कहेंगे, किस तरह का आह्वान आप करना चाहेंगे?
बस यही आह्वान है कि कल उज्जैन नगरी को ऐसा बना दीजिए कि जैसे देवलोक में सब बैठे हों और अपने अंदर के भीतर के महाकाल, भीतर के महादेव, अपने भीतर के परमात्मा को जगा के रखिए और ऐसा बस हो जाए दृश्य कि ये भोले की नगरी है, ये भोलों की नगरी है। हरिओम, जय श्री महाकाल।
ये थे हमारे साथ Kailash Kher, देश के महान और प्रसिद्ध गायक, जिन्होंने हमें बताया कि किस तरह से उन्होंने महाकाल गीत लिखाया है और इसको आप गाकर भी आपके सामने बताया है। तो कल बिल्कुल देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी mahakal lok का उद्घाटन करने आ रहे हैं, जिसके बारे में हमने इनसे बात की। Abhay News के लिए उज्जैन से शकील खान।